Ultra smart watch में YouTube एप्लीकेशन को कैसे चलाना है। YouTube एप्लीकेशन को T8 ultra smart watch हो या फिर T900 ultra smart हो या फिर दोस्तों S800, कोई सी भी आपको क्यों ना watch हो, आपके इस प्रकार की अगर watch है तो आप लोग भी चाहते हो उसके अंदर YouTube को प्ले करना और YouTube एप्लीकेशंस को डाउनलोड करना। बट आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आज की इस वीडियो को कंप्लीट फुल watch करना है। आज के इस वीडियो में हम आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा क्या आप लोग YouTube download कर पाओगे तो कैसे YouTube download कर पाओगे। चलिए आइए जानते हैं। आप लोग देख सकते हो मैंने कर लिया।
मैं न्यू वीडियो में हमारा नाम है रोहित और आप देख रहे हो हमारा YouTube channel UP super tech. अब एक्चुअली क्या है दोस्तों, यहाँ पे मैंने ऑनलाइन के ज़रिए watch को मंगा लिया और गाइस यहाँ पे मेरे पास में watch होने वाली है। देखो एक्चुअली क्या होता है, आपके पास में T900 ultra smart watch हो या फिर T800 ultra smart watch हो या फिर हो सकता है S800 ultra smart watch हो या फिर S9 हो, तो ये सारी watch हैं गाइस यहाँ पे बिल्कुल सेम होने वाली हैं, एक ही चीज़ होने वाली। बट गाइस यहाँ पे बात ये की जाती है इसके अंदर आखिर हम लोग YouTube एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे YouTube को यूज़ करना है, सारा कुछ हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सो वीडियो को कंप्लीट फुल watch कर लेना है। सबसे पहले आपको ऐसी स्थिति में करना क्या पड़ेगा, आपको अपनी watch को उठाना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे ये नंबर 3 स्टाइलिश वाला फंक्शन है, आपको ये ऐड करना है, जैसे कि यहाँ से मैंने नंबर 3 वाला किया था। इतना करने के बाद में अब हो सकता है आपकी watch में एरोप्लेन मोड लगा होगा, तो आपको एरोप्लेन मोड हटाना है। एरोप्लेन मोड हटाने के बाद में अब एक्चुअली क्या है, जो गाइस यहाँ पे मैंने watch ऑर्डर किया है, watch बाय किया है, ये मैंने मीशो के ज़रिए बाय किया और मीशो पे मेरे को इस watch की प्राइस है वो कितने की पड़ी है वो चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत चीप प्राइस होने वाली है I think. यदि आप लोग अल्ट्रा smartwatch लेना चाहते हो या फिर ले चुके हो और उसके अंदर चाहते हो YouTube वगैरह डाउनलोड करके उसे प्ले करना, YouTube को एंजॉय करना, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा गाइस कैसे आपको YouTube चलाना है। सबसे पहले देख सकते हो इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब YouTube चलाने के लिए बेसिक सी बात है, जैसे कि हमारे पास में, जैसे घर के लोगों के पास में फ़ोन होता है, तो यहाँ पे YouTube एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली पहले से ही इंस्टॉल होता है कुछ इस प्रकार से। लेकिन यहाँ पे ये watch के अंदर कहीं पे भी ऑटोमेटिक YouTube एप्लीकेशन है इंस्टॉल नहीं है और मैं काफ़ी ज़्यादा रिसर्च कर चुका हूँ, काफ़ी ज़्यादा ढूंढ चुका हूँ, तो ये क्यों नहीं YouTube आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है और आप लोग कैसे डाउनलोड कर पाओगे। अब एक बात की जाए गाइस, जैसे कि घर के मोबाइल फ़ोन में क्या होता है, YouTube को डाउनलोड करने के लिए ये होता है प्ले स्टोर। लेकिन गाइस यहाँ पे बात की जाए, जो हम सभी दोस्तों की smartwatch है, अल्ट्रा smartwatch है, इसमें ना तो प्ले स्टोर है, लेकिन यहाँ पे जब हम लोग इधर जाएंगे ना एक साइड में, तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा, वो भी ऐप स्टोर टाइप में ये। अब यहाँ पे एक QR code दिया गया और यहाँ पे लिखा हुआ है download app and find watch. तो इसका मतलब क्या होता है, क्या यही एप्लीकेशन है YouTube, क्या इसी से हम YouTube को डाउनलोड कर पाएंगे?
क्या ये प्ले स्टोर होने वाला है, वो चीज़ सारा कुछ मैं आपको कंफर्म करूंगा। ओके, तो ऐसी स्थिति में सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, जैसे कि सबसे पहले गाइस यहाँ पे आपको मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना यार, आपने जो watch को ऑर्डर किया था, watch आप लोग लेके आए हो, वो आपकी watch की प्राइस है वो कितनी पड़ी है। ओके, फिर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि मेरी watch कितने की पड़ी है, तो वो चीज़ आप अभी मेरे को कमेंट कर देना। तो अब बात की जाती है YouTube एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है। अब एक्चुअली क्या होता है गाइस, इसके अंदर कोई भी प्रकार का वॉलपेपर्स हो गया, किसी से कॉल करने के लिए या फिर बोल सकते हैं कोई गाना सुनने के लिए, तो इस watch को सबसे पहले अपने फ़ोन से कनेक्ट करना पड़ता है ना। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले हाई watch प्रो एप्लीकेशन को अपनी watch से इस प्रकार से कनेक्ट करना है। जैसे कि मैं कनेक्ट करने के लिए जाता हूँ, हाई watch प्रो एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना। ये ऑफिशियली आपको इस यहाँ पे प्ले स्टोर पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। अब उसके बाद में सिंपली क्या करना है, हमारी watch गाइस यहाँ से कनेक्ट हो रही है, देख सकते हैं यहाँ पे अभी डिस्कनेक्ट लिखा हुआ है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ओके करता हूँ। जो भी परमिशंस मांगेगा सारा कुछ आपको भी अलाउ करना है। परमिशंस अलाउ करने के बाद में थोड़ा वापस आना है। वापस आने के बाद में आपको यहाँ पे ब्लूटूथ को भी ऑन करना है। अब जो हमारी watch है गाइस यहाँ पे कनेक्ट होना स्टार्ट हो रही है, आपको थोड़ा वेट करना है और ये watch है आपकी, ये कनेक्ट हो चुकी है। ओके, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे watch है हमारी फुल्ली तरीके से कनेक्ट हो रही है। watch को कनेक्ट करने के बाद में फिर ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, देख ही सकते हो watch हमारी कनेक्ट हो चुकी है। watch कनेक्ट करने के बाद में अब सिंपली यहाँ पे नाम लिख के आ जाएगा आपकी watch का। तो एक बार हम लोग फाइंड कर लेते हैं कनेक्ट हुई या नहीं हुई। जैसे मैं फाइंड वाले बटन पे क्लिक करता हूँ और अभी मेरे को कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल चुका है। तो watch है हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब दोस्तों इसके अंदर व्हाट्सअप और फेसबुक वगैरह एक्टिवेट करने के लिए आपको इधर आना पड़ता है और यहाँ पे आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा व्हाट्सअप का और फेसबुक का और गाइस वहीं पे ट्विटर का, और यहाँ से लाइन व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम ये ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन इसमें YouTube का ऑप्शन है वो नहीं दिया गया है ना। तो ऐसी स्थिति में आपको कुछ भी करने की I think ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत है। जो आपने मेरी watch की प्राइस है गाइस यहाँ पे 599 रुपये की, 600 रुपये में मैंने watch को ऑर्डर किया है। अब हो सकता है आपकी 800 की या 900 की हो, 1000 से अंडर की आपकी होगी, ठीक है, लेकिन इसके अंदर आपका सिम भी नहीं पड़ता है। तो जब सिम नहीं पड़ेगा तो YouTube गाइस कैसे चलेगा। लेकिन आप लोग बोलोगे रोहित भाई आप तो बता रहे थे YouTube कैसे चलाएं, हाँ वो चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए मैं एक बार आपको लेके चलता हूँ अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। आप सबसे पहले देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास में I think इस टाइम पे एक watch है जो कि काफ़ी कमाल की होने वाली है और इस watch का नाम, मतलब नाम क्या, इसका कलर बिल्कुल सेम होने वाला है। आपको यकीन मानिए ऐसा लगेगा कि हमारी ये t800 ultra smart watch है या फिर t900 ultra smart watch, लेकिन ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस watch का नाम होने वाला है S8 ultra smart watch, वो भी 4G card और app store working, Google Play Store, आपको फेसबुक, YouTube यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, सारा कुछ अवेलेबल मिल जाएगा। इसकी प्राइस होने वाली है 4799 रुपये की। तो ये एकदम बेस्ट watch होने वाली है। तो इसीलिए मैं आपको बताने चाहता हूँ कि YouTube एप्लीकेशन आपका इस watch के अंदर चलेगा, ना कि इस watch के अंदर। ओके, इस watch के अंदर आपको गाइस यहाँ पे YouTube एप्लीकेशन से सारा कुछ अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। सिम कार्ड भी आपका पड़ेगा, गूगल प्ले स्टोर भी आपको देखने को मिलेगा, YouTube का वीडियो भी कुछ इस प्रकार से चलेगा। मतलब काफ़ी बेहतरीन watch होने वाली, जैसे कि ये डेमो के लिए दिखा रहा है। तो इस प्रकार से आप लोग YouTube वगैरह सारा कुछ एंजॉय कर पाओगे। ओके, इस watch का नाम होने वाला है S8 ultra smart watch. Okay, so आप लोग समझ चुके हो। बाकी उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो, लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना जो लोग watch लेने वाले हैं, ताकि उनको भी पता चल जाए कौन सी watch सही है कौन सी गलत है। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।